आज है अहमदाबाद लेग का आखिरी दिन एंड अहमदाबाद लेग खत्म होने से पहले आज दो ब्लॉकबस्टर मैचेस होने वाले। पहला मुकाबला Bengal Warriors versus Jaipur Pink Panthers के बीच में खेला जाएगा एंड आइए इस मैच का डिटेल में इस वीडियो में प्रीव्यू करते हैं। मैच की इंफॉर्मेशन की बात की जाए तो मैच नंबर टेन है जो यहाँ पे Bengal Warriors versus Jaipur Pink Panthers के बीच में खेला जाएगा रात के आठ बजे the E K A arena by Transstadia Ahmedabad में। दोनों टीम्स के हेड टू हेड रिकॉर्ड्स की बात की जाए तो आप देख सकते हो कि दोनों टीम्स अब तक 16 बार भिड़ चुकी है, जहां पे बंगाल वॉरियर्स की टीम 10 बार जीती है एंड जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम 6 बार जीती है। एंड लास्ट टाइम जब दोनों ही टीम्स आमने सामने भिड़ी थी तो जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम ने बंगाल वॉरियर्स को 57-31 के स्कोर से हराया था। तो जयपुर का पलड़ा भारी है, लेकिन ओवरऑल बंगाल वॉरियर्स की टीम आंकड़ों में आगे चल रही है। दोनों टीम्स की Starting 7 की बात की जाए तो आप देख सकते हो बंगाल वॉरियर्स की Starting 7 इस हिसाब से हमें देखने को मिल सकता है, जहां पे हमें मनिंदर सिंह देखने को मिल जाएंगे, श्रीकांत जाधव, विश्वास देखने को मिल जाएंगे, वैभव गर्जे, श्रेयस उम्बरदन, शुभम शिंदे एंड आदित्य शिंदे देखने को मिल जाएंगे। तो मोस्ट प्रोबेबली यही Starting 7 रहेगी। वहीं पे जयपुर पिंक पैंथर्स की बात की जाए तो आप देख सकते हो अर्जुन देसवाल, वी अजीत कुमार, राहुल चौधरी, सुनील कुमार, रेजा मीर बघेरी, सहुल कुमार एंड अंकुश राठी देखने को मिल जाएंगे। तो जयपुर पिंक पैंथर्स की Starting 7 भी बिल्कुल सेम रहने वाली है। एंड कल का दिन बहुत ही अच्छा गया था, जहां पे हम बात की जाए फैंटेसी की, हम बात की जाए मैच प्रिडिक्शन की, एंड जिन्होंने भी क्रिकेट गली फैंटेसी चैनल को ज्वाइन कर लिया है उनके लिए तो अच्छा जा ही रहा है, because cricket गली फैंटेसी पे आपको पीकेएल का भी कवरेज देखने को मिल जाएगा। फैंटेसी टीम्स डेली प्रोवाइड किया जा रहा है, मैच का प्रिडिक्शन भी डेली प्रोवाइड किया जा रहा है। आप एग्जाम्पल अपने स्क्रीन पे देख सकते हो, कल के दोनों ही मैच के प्रिडिक्शन बिल्कुल एक्यूरेट सही गया, जहां पे इन्होंने प्रिडिक्ट किया था कि पटना पायरेट्स की टीम जीतेगी तो सेम वैसा ही हुआ। दूसरा मुकाबला इन्होंने प्रिडिक्ट किया था कि यूपी योद्धास की टीम जीतेगी, आप अपने स्क्रीन पे जो प्रूफ है वो देख सकते हो। एंड ना ही सिर्फ मैच प्रिडिक्शन की बात हो, जो ड्रीम इलेवन फैंटेसी टीम्स थे, फैंटेसी टीम्स भी प्रोवाइड किया जा रहा है। पटना वाला मैच का आप देख सकते हो, जहां पे तेलुगु टाइटंस एंड पटना वाले मैच में पवन सहरावत अच्छा खेले, मंजीत अच्छा खेले, सचिन तनवर अच्छा खेले, नीरज कुमार अच्छा खेले, कृष्ण धुल ने काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया। एंड वहीं पे दूसरा मुकाबला का फैंटेसी टीम भी आप देख सकते हो, जहां पे प्रदीप जो पहले मुकाबले में एक भी पॉइंट स्कोर नहीं किए थे, इनको कप्तान बनाया एंड प्रदीप ने कैसा परफॉर्मेंस दिखाया आपको पता है, सुमित ने कैसा परफॉर्मेंस दिखाया आपको पता है, नितेश कुमार हो गए, सिद्धार्थ देसाई, सुरेंद्र गिल। तो फैंटेसी टीम्स भी बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सपर्ट्स के द्वारा प्रोवाइड किया जा रहा है एंड साथ ही साथ मैच के प्रिडिक्शन भी एक्यूरेट जा रहा है। तो जिनको भी मैच के प्रिडिक्शन जानने फटाफट क्रिकेट गली फैंटेसी चैनल को ज्वाइन कर लो। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं आपको लिंक दे देने वाला हूँ, नहीं तो टेलीग्राम पे जाके आप at the rate cricket Gali fantasy search करके ज्वाइन कर सकते हो। हमारा ही चैनल है, बहुत ही अच्छे तरीके से रिसर्च करके जो मैच प्रिडिक्शन है वो यहाँ पे प्रोवाइड किया जा रहा है। दोनों ही टीम्स की Starting 7 को फटाफट कंपेयर कर लेते हैं तो आप देख सकते हो जहां पे बंगाल वॉरियर्स के रेडर्स में देखने को मिल जाएंगे मनिंदर सिंह, श्रीकांत जाधव एंड विश्वास एंड वहीं पे जयपुर पिंक पैंथर्स में देखने को मिल जाएंगे अर्जुन देसवाल, वी अजीत कुमार एंड राहुल चौधरी। देखा जाए तो यहाँ पे दोनों ही टीम्स की रेडिंग लाइनअप बहुत ही अच्छा परफॉर्म की है अभी तक PKL 10 में एंड मुझे लगता है कि दोनों ही टीम का रेडिंग लाइनअप बराबर का चल रहा है। वहीं पर डिफेंस की बात की जाए तो बंगाल के टीम में हमें कवर डिफेंडर्स में वैभव गर्जे एंड श्रेयस देखने को मिल जाएंगे। वहीं पे जयपुर के स्क्वाड में हमें सुनील कुमार एंड रेजा मीर बगैरी देखने को मिल जाएंगे। एक्सपीरियंस के मामले में एंड परफॉर्मेंस के मामले में मुझे लगता है कि जयपुर की टीम आगे चल रही है एंड जयपुर का कवर डिफेंस काफी स्ट्रांग है। कॉर्नर डिफेंडर्स की बात की जाए तो बंगाल वॉरियर्स की टीम में हमें शुभम शिंदे देखने को मिल जाएंगे, आदित्य शिंदे देखने को मिल जाएंगे। वहीं पे जयपुर के टीम में हमें सहुल कुमार एंड अंकुश राठी देखने को मिल जाएंगे। तो दोनों ही टीम्स का जो कॉर्नर डुओ है वो अच्छा है, जहां पे बंगाल में शिंदे ब्रदर्स अच्छा खेले एंड वहीं पे जयपुर के पास बड़े नाम है सहुल अंकुश। जरूर आप पिछले मुकाबले में परफॉर्म नहीं किए, लेकिन मुझे लगता है कि आने वाले मैचेस में अच्छा परफॉर्मेंस दिखाने वाले। तो ओवरऑल देखा जाए तो डिफेंडिंग चैंपियंस थोड़ा आगे चल रहे हैं, लेकिन जिस तरीके से बंगाल वॉरियर्स की टीम ने अपने पहले मैच में परफॉर्मेंस दिखाया इनको भी कम नापा नहीं जा सकता है। अब यहाँ पे बात करते हैं उन खिलाड़ियों के बारे में दोनों ही टीम से जिन पे सबकी नजर रहने वाली है। बंगाल वॉरियर्स से शुरू किया जाए तो मुझे लगता है कि शिंदे ब्रदर्स पे इस बार भी सबके नजरें रहेगी। क्या ही परफॉर्मेंस दिखाया, जहां पे शुभम शिंदे ने चार टैकल पॉइंट स्कोर किया, आदित्य शिंदे ने तीन टैकल पॉइंट स्कोर किया, दोनों ही कॉर्नर के डिफेंडर्स है, तो मुझे लगता है कि इन दोनों पे नजरें रहेगी। जयपुर पिंक पैंथर्स के खेमे से मुझे लगता है कि अर्जुन देसवाल पे नजर रहेगी, जहां पे अपने पहले मुकाबले में सत्रह रेड पॉइंट स्कोर करना बहुत ही बड़ी बात है एंड पिछले सीजन के टॉप स्कोरर भी थे एंड इस बार भी उसी राह पे अर्जुन देसवाल पहले मुकाबले से निकल चुके हैं। मेरी प्रिडिक्शन की बात करते हैं, वैसे तो मेरा प्रिडिक्शन एक्यूरेट नहीं जाता है क्रिकेट गली फैंटेसी की तरह, तो आप देख सकते हो मेरा पहला प्रिडिक्शन यही है कि अर्जुन देसवाल इस मुकाबले में सुपर टेन स्कोर करेंगे, जो ऑब्वियस है, हाई चांसेस है। दूसरा प्रिडिक्शन ये है कि शिंदे डुओ में से कोई एक, चाहे वो आदित्य शिंदे हो या फिर शुभम शिंदे हो, इनमें से कोई एक हाईफाई स्कोर करेगा। एंड तीसरा प्रिडिक्शन ये है कि जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम ये मुकाबला जीतने वाली है। अब ये तो मेरा प्रिडिक्शन है, अगर आपको सच में जानना है कि कौन सी टीम मुकाबला जीत सकती है, किसके हाई चांसेस है, तो क्रिकेट गली फैंटेसी पे जब लाइनअप अनाउंस हो जाएगा तब आपको जानने को मिल जाएगा। आपको क्या लगता है कौन सी टीम मुकाबला जीतेगी? अगर आपको लगता है कि बंगाल की टीम जीतेगी तो आप कमेंट सेक्शन में ब्लू हार्ट मेंशन कर सकते हो। एंड अगर आपको लगता है कि ये मुकाबला जयपुर पिंक पैंथर्स की टीम जीतेगी तो आप पिंक हार्ट जो है वो यहाँ पे मेंशन कर सकते हो। तब तक PKL Season 10 का लेटेस्ट पॉइंट्स टेबल नहीं देखा है तो लेफ्ट साइड पे आप क्लिक करके देख सकते हो। एंड राइट साइड पे जो अगला मुकाबला है गुजरात जायंट्स एंड पटना पायरेट्स के बीच में, उस मैच का भी प्रीव्यू किया है, वो आप क्लिक करके देख सकते हो। तब तक मैं मिलता हूँ ऐसे एक और इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। Thanks for watching.